शहंशाह अमिताभ बच्चन जी की पत्रिका नाड़ी ज्योतिष के अनुसार देखेंगे। अमिताभ बच्चन जी की जन्म पत्रिका कुंभ लग्न की है और लग्न में ही केतु बैठा है। यदि लग्न में केतु बैठे तो व्यक्ति के दांत के ऊपर दांत रहते हैं और चेहरे पर तिल रहता है। और समझो व्यक्ति के ऊपर तिल नहीं है चेहरे पर और दांत के ऊपर दांत नहीं है तो फिर उसकी पत्नी के साथ ऐसा हो सकता है, क्योंकि सप्तम भाव पत्नी का होता है और जो ग्रह लग्न में बैठता है उसकी दृष्टि सप्तम भाव पर भी रहती है। तो उनकी पत्नी जया भादुड़ी जी के दांत के ऊपर दांत है और चेहरे पर तिल है। मीन राशि का केतु यदि हो तो व्यक्ति समुद्र के पास रहता है, परंतु अमिताभ बच्चन जी की पत्रिका में मीन राशि का केतु नहीं है, मीन राशि के पास में है। ज्योतिष में मीन राशि समुद्र की होती है और जो नाड़ी ज्योतिष में मीन राशि का स्वामी केतु को भी माना है। हालांकि गुरु भी मीन राशि का स्वामी होता है। तो देखो यहाँ पर केतु मीन राशि के बहुत पास में बैठा है और शनि की दसवीं दृष्टि केतु पर पड़ रही है। शनि मकान होता है और केतु चूंकि मीन राशि का स्वामी होता है इसलिए समुद्र को प्रदर्शित करता है और यहाँ पर केतु मीन राशि के बहुत पास में बैठा है, तो इसलिए अमिताभ बच्चन जी का मकान समुद्र के पास जुहू बीच पर है। नाड़ी ज्योतिष में मित्रों लग्नेश हमेशा गुरु होता है और गुरु अमिताभ बच्चन जी की पत्रिका में छठे भाव में बैठा है कर्क राशि में, तो एक तरह से नाड़ी ज्योतिष के अनुसार उनका कर्क लग्न भी हो गया है, क्योंकि नाड़ी में गुरु जीव कारक है। जिंदा रहना, सांस लेना, चलना, बोलना, हंसना, यह सब एक्टिविटी गुरु से देखते हैं, क्योंकि गुरु जीव है। जीव मतलब जीवित व्यक्ति। अब यहाँ पर मित्रों देखो, गुरु के आगे राहु बैठा है, तो नाड़ी ज्योतिष में दो ग्रह जो पास-पास बैठते हैं उनकी युति हो जाती है। तो गुरु और राहु की युति हो गई है। गुरु राहु की युति होती है तो व्यक्ति विदेश जाता है, व्यक्ति राजनीति में जाता है। जैसा कि आपको पता है अमिताभ बच्चन एक बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी रहे थे, संसद सदस्य थे, तो राजनीति में थे। हाँ, हालांकि राजनीति उनको रास नहीं आई। इसके अलावा अमिताभ बच्चन फिल्म स्टार रहे हैं, तो विदेश तो बहुत बार जा चुके हैं। तो गुरु राहु की युति में व्यक्ति विदेश जाता है और राजनीति के योग भी रहते हैं, क्योंकि राहु राजनीति भी है और विदेश भी है।
मित्रों, अमिताभ बच्चन इतने बड़े सुपरस्टार कैसे बने? पत्रिका में ऐसा क्या योग है? आप केंद्र को ध्यान से देखें तो केंद्र में केवल पाप ग्रह बैठे हैं। यदि कुंडली में केंद्र में केवल पाप ग्रह बैठे हैं या शुभ ग्रह बैठे हैं तो चतुस्सागर राजयोग होता है। ऐसा ही राजयोग शाहरुख खान की पत्रिका में भी आपने को देखने को मिल जाएगा। चारों केंद्र में पाप ग्रह बैठे हैं शाहरुख खान की पत्रिका में। ऐसे ही अमिताभ जी की पत्रिका में देखिए, लग्न में केतु, चौथे भाव में शनि, सप्तम भाव पर राहु और दसवें भाव पर भी शनि की दृष्टि पड़ रही है। मतलब चारों केंद्र पाप ग्रहों से दृष्ट हैं। तो ये चतुस्सागर राजयोग है, ये बहुत बड़ा राजयोग होता है। अब मित्रों, अष्टम भाव में यदि आप देखें तो बुध, सूर्य, मंगल, शुक्र चार ग्रह अष्टम भाव में बैठे हैं। बुध अपनी ही राशि में बैठा है। तो आपको एक सूत्र बताता हूँ, यदि कोई ग्रह अपनी राशि में बैठे तो उसके साथ में बैठे हुए ग्रह भी स्वराशि जैसा फल देते हैं। बुध चूँकि स्वराशि है तो हम कह सकते हैं कि सूर्य, मंगल, शुक्र वह भी स्वराशि जैसा फल देंगे। आप जैसा जानते हैं कि अमिताभ बच्चन जी को जितना मान सम्मान मिला उतना शायद ही भारत में किसी को मिला हो। तो मान सम्मान सूर्य से देखते हैं, तो सूर्य उनको बहुत अच्छा फल दे रहा है। फिर मंगल को अगर हम देखें तो अमिताभ बच्चन को एंग्री यंग मैन की उपाधि मिली थी। मंगल से गुस्सा देखते हैं तो अमिताभ बच्चन प्रसिद्ध एंग्री यंग मैन के रूप में हुए। शुक्र सुंदरता का प्रतीक है, तो अमिताभ बच्चन ने मिस वर्ल्ड कंपटीशन कराई थी 1996 में बेंगलोर में, और मिस वर्ल्ड ऐश्वर्या राय अमिताभ बच्चन क्या घर में ही रहती है, उनकी बहू है। तो मित्रों, शुक्र भी अच्छा फल दे रहा है, बॉलीवुड में है, बॉलीवुड खुद शुक्र का होता है। तो यह सूत्र बिल्कुल सटीक सूत्र है कि यदि एक ग्रह स्वराशि हो जाए तो उसके साथ में बैठे हुए बाकी के ग्रह भी स्वराशि जैसा फल देंगे। अब मित्रों, यहाँ पर अष्टम भाव में देखें, सूर्य सूर्य से पिताजी देखते हैं नाड़ी ज्योतिष में, और शुक्र मंगल से लव मैरिज। तो इनके पिताजी हरिवंश राय बच्चन जी की लव मैरिज हुई थी तेजी बच्चन से। फिर मित्रों, इनके पिताजी महान कवि थे हरिवंश राय बच्चन जी। तो सूर्य पिता है और शुक्र बुध कवि है, इसलिए इनके पिताजी महान कवि थे। फिर मित्रों, इनके पिताजी की सरकारी नौकरी भी लगी थी राजदूत के रूप में, भारत सरकार के राजदूत थे। तो सूर्य पिताजी, सूर्य बुध पोस्ट और सूर्य बुध सरकारी नौकरी भी होते हैं। तो सूर्य सूर्य बुध के कारण इनके पिताजी की सरकारी नौकरी लगी राजदूत के रूप में, क्योंकि सूर्य कन्या राशि में बैठा है, बुध भी कन्या राशि में बैठा है, जिसका एक स्वामी राहु भी होता है, तो इसलिए राजदूत के रूप में सरकारी नौकरी लगी थी। अब मित्रों यहाँ पर देखिए, राहु जो है वो सप्तम भाव में बैठा है। राहु से राजनीति देखते हैं तो जैसा कि आपको पता है, जया बच्चन जी राजनीति में है, राज्यसभा सदस्य हैं। तो राहु राजनीति, सप्तम भाव पत्नी, तो पत्नी राजनीति में। यहाँ पर एक मज़ेदार बात और बताता हूँ, जब अमिताभ बच्चन की शादी होने वाली थी तो उस समय वो लंदन जाने वाले थे। तो उनके पिताजी ने बोला पहले आपको शादी करनी पड़ेगी, उसके अगले दिन ही लंदन जा सकते हो। तो अमिताभ बच्चन अपनी शादी के अगले दिन ही लंदन गए थे अपनी पत्नी के साथ। तो ऐसा क्यों हुआ मित्रों? सप्तम भाव शादी का होता है, राहु विदेश होता है, और नाड़ी ज्योतिष में हर ग्रह अपने पीछे पिछले चौथे भाव में बैठे हुए ग्रह को भी देखता है। तो यहाँ राहु जो बैठा है, राहु से पीछे जाएंगे तो चौथे भाव में आएगा शनि। तो राहु का पूरा प्रभाव शनि के ऊपर है। तो शनि से लंदन देखते हैं, राहु से विदेश देखते हैं और सप्तम भाव से शादी देखते हैं। तो शादी के अगले दिन ही अमिताभ बच्चन जी को लंदन जाना पड़ा था। अब मित्रों यहाँ पर हम देखें, राहु और सूर्य पास में बैठे हैं, तो नाड़ी ज्योतिष में लगातार बैठे हुए ग्रह और पास-पास बैठे हुए ग्रह की युति हो जाती है। नाड़ी ज्योतिष का एक नियम है दो बारह का, मतलब दूसरे भाव बारहवें भाव में ग्रह बैठे हैं तो वो आपस में युति कर लेते हैं, और पास-पास बैठे हों, राइट लेफ्ट में बैठे हों तो सब युति कर लेते हैं। तो यहाँ पर राहु की युति सूर्य से हो गई, सूर्य मान सम्मान होता है, राहु ग्रहण होता है। तो एक बार मान सम्मान पे ग्रहण भी लगा था, जब 96 में मिस वर्ल्ड कंपटीशन के बाद उनके ऊपर बहुत कर्जा हो गया था केनरा बैंक का। फिर मित्रों यहाँ पर राहु मंगल नाड़ी ज्योतिष में धूर्त योग होते हैं, तो जिसके कारण व्यक्ति को ज़मीन एवं धन के मामले में धोखा होता है। तो ज़मीन और धन के मामले में भी उनके साथ धोखा हुआ, इसलिए ही पैसे की बहुत कमी हो गई थी 96 से 2000 तक। फिर मित्रों यहाँ पर हम देखें राहु शुक्र, तो राहु शुक्र की भी युति हो गई है। तो फिर से वो कहना चाहूँगा, शुक्र पत्नी राहु राजनीति, तो पत्नी राजनीति में है। फिर शुक्र पत्नी राहु विदेश, तो पत्नी राज विदेश भी बहुत बार गई है।
यहाँ पर हम देखें तो शुक्र मंगल की युति है अष्टम भाव में, इसलिए अमिताभ बच्चन जी की भी शादी मतलब लव मैरिज हुई जया बच्चन जी के साथ। और जया बच्चन जी भोपाल के रहने वाली है। तो यहाँ पे शुक्र कन्या राशि में बैठा है। मध्य प्रदेश की लग्न कुंडली बनाएँगे तो कन्या लग्न की बनती है। एक नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश की स्थापना हुई थी। और राजधानी जो है हम सूर्य से और गुरु से देखते हैं। तो मित्रों, यहाँ पे शुक्र जो है सूर्य के साथ बैठा है। शुक्र पत्नी, सूर्य राजधानी, क्योंकि सूर्य राजा है और राजा के स्थान को ही राजधानी कहते हैं, तो पत्नी राजधानी से होना चाहिए। तो इनकी पत्नी भोपाल से है जया बच्चन जी, आ, क्योंकि शुक्र सूर्य के साथ बैठा है। अब इसके बाद हम देखते हैं मित्रों, इस पत्रिका में जो सबसे खास राजयोग है, केतु किसी भी ग्रह की पावर को तीन गुना करता है। शनि की दृष्टि केतु पर पड़ रही है, दसवीं दृष्टि, तो शनि की पावर तीन गुना हो रही है लग्न के अंदर ही केतु जो बैठा है। तो और मित्रों, जब भी शनि के कुंभ राशि को देखता है या कुंभ राशि में बैठता है तो व्यक्ति को पुरुष नहीं महापुरुष बनाता है। महापुरुष राजयोग होता है, शश राजयोग होता है। तो अमिताभ बच्चन जी की पत्रिका में शश राजयोग बन रहा है, शनि कुंभ राशि को देख रहा है और वहाँ केतु जो बैठा है वो पावर को तीन गुना कर रहा है, इसलिए इतनी प्रसिद्धि है, इसलिए जनता के इतने प्रिय हैं। अब हम आते हैं मित्रों, नवम भाव में चंद्रमा बैठा है और लग्न में केतु। तो नाड़ी ज्योतिष में हर ग्रह पांचवी और नौवीं दृष्टि भी मानते हैं, क्योंकि त्रिकोण से संबंध बना लेते हैं। तो केतु और चंद्रमा त्रिकोण में बैठे हैं, इसलिए उनकी युति हो गई है। चंद्र केतु मानसिक तनाव देते हैं, मेंटल टेंशन। तो अमिताभ जी को कहीं ना कहीं मेंटल टेंशन रहा है लाइफ में, चंद्र केतु की त्रिकोण में युति होने के कारण। अब यहाँ पर हम देखते हैं चंद्रमा सूर्य के पास में बैठा है, तो चंद्र सूर्य सरकार होते हैं, क्योंकि सूर्य राजा है, चंद्र रानी है। तो नाड़ी ज्योतिष में सूर्य चंद्रमा युति करके राजा रानी योग बनाते हैं। तो राजा रानी योग मतलब व्यक्ति को खूब मान सम्मान मिलना। तो इनके भाग्य में ही एक राजा रानी योग बन रहा है, सूर्य चंद्रमा पास में बैठे हैं, इसलिए युति हो गई है।
चलिए मित्रों, इसके बाद हम देखते हैं छठे भाव में गुरु बैठा है। छठे भाव में गुरु बैठे तो व्यक्ति को जीवन में बड़ा कर्जा हो जाता है। गुरु चूंकि धन का कारक है और छठा भाव कर्जे का होता है, तो 96 में केनरा बैंक से 300 करोड़ का कर्जा हो गया था इनके ऊपर, बड़ा कर्जा हो गया था। लेकिन एक सूत्र बताता हूँ, यदि गुरु छठे भाव में उच्च का बैठे तो उस इंसान की मदद करने के लिए ईश्वर भी ज़मीन पर आ जाते हैं। ऐसा ही गुरु द्रौपदी की पत्रिका में भी बैठा था, कर्क राशि का छठे भाव में, तो भगवान श्री कृष्ण खुद आ गए थे उसकी मदद करने के लिए। इसी तरह जब अमिताभ बच्चन पर 300 करोड़ का कर्जा हुआ केनरा बैंक का, तो उनकी आर्थिक स्थिति को संभालने के लिए धीरूभाई अंबानी आ गए थे, जो उस समय के भगवान थे। धीरूभाई अंबानी भारत के सबसे अमीर व्यक्ति, मदद के लिए आ गए थे अमिताभ बच्चन जी की। तो मित्रों, छठे भाव में गुरु कर्क राशि में बैठे तो ईश्वर खुद आ जाता है उसकी रक्षा के लिए। हम दूसरा उदाहरण लेते हैं, अमिताभ बच्चन जी को जब कुली फिल्म में टेबल की लगी थी तो भी वो मरते मरते बचे थे और आज भी हैं। तो छठे भाव में गुरु बैठा तो ईश्वर ने उनको मदद की। चलिए मित्रों, धन्यवाद, thank you. हमारे वीडियो को।